नमस्कार, मेरा नाम संदीप है और Technical GupShup के इस एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये प्रॉमिस है मेरा आपसे कि अगर आपने वीडियो एंड तक देखा और इसे टाइम पे इंप्लीमेंट किया तो ये आपकी जिंदगी चेंज कर देगा। तो ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मैंने इसमें आपको बताया है कि Ethereum kya hai, इसको कैसे माइन करते हैं और मैंने बिटकॉइन की mining छोड़कर Ethereum की mining क्यों स्टार्ट की। पर उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अपने 17 डेज के Ethereum mining के रिजल्ट्स। तो अब लॉगिन हो चुके हैं मेरे कंप्यूटर में और सबसे पहले हम करेंगे मेरे मेटामास्क के वॉलेट को अनलॉक। तो अनलॉक करते ही आप देख सकते हैं कि यहाँ दिखा रहा है 1.7 एथर और ये है मेरी हैशिंग स्पीड। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि अभी तक मेरा अनपेड बैलेंस कितना है जो कि है 0.11206। अब अगर इन दोनों को ऐड कर लें तो मैं पहुंच जाऊंगा करीब करीब 1.8 एथर से ऊपर। तो अब देखते हैं कि 1.8 एथर होता कितना है। तो अभी जो एथर का रेट है वो है 289 यूएसडी और अगर मैं बोलूँ मेरे पास 1.8 एथर है तो उसका मतलब हुआ कि मेरे पास 520 यूएस डॉलर्स हैं। इन 520 यूएस डॉलर को कन्वर्ट करते हैं आईएनआर में। तो अगर आप देखें मैंने इन 17 डेज़ की mining में कमाए हैं लगभग लगभग 33,000 इंडियन रुपीज़, जो कि बुरे नहीं हैं। तो चलिए जानते हैं कि Ethereum mining करते कैसे हैं। तो बात करते हैं कि मैंने अपने कंप्यूटर से बिटकॉइन की mining छोड़कर Ethereum की mining क्यों स्टार्ट की। तो चलिए करते हैं कुछ मैथ। तो मैथ करने के लिए हम लॉगिन करते हैं पहले क्रिप्टो कंपेयर वेबसाइट में और ये वेबसाइट है जो कि आपको mining कैलकुलेटर देती है। जी हाँ, आपको बताती है कि अगर आप mining करेंगे तो फ़ायदेमंद होगा या घाटेमंद। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं बीटीसी या बिटकॉइन के बारे में। और मेरे पास तीन कंप्यूटर हैं जिनको मैं यूज़ करता हूँ mining के लिए और उनकी कंबाइंड mining पावर है 4500 मेगा हैश। और अगर मान लीजिए मेरा बिजली का बिल ज़ीरो वाट है, मतलब मेरी बिजली फ्री की है, उसके बावजूद भी मैं एक साल में कमाऊंगा सिर्फ 1.71 डॉलर अगर मैं करता हूँ बिटकॉइन की mining. और अगर मैं करता हूँ Ethereum की mining, मुझे मिलता है 114 से 120 के बीच में मेगा हैश। और अगर मेरा पावर कंजम्पशन ज़ीरो है तो मैं कमाता हूँ एक साल में करीब करीब 8443 यूएसडी। ये मेन रीज़न है कि मैंने बिटकॉइन से Ethereum mining में स्विच क्यों किया। अब मैं आपको यहाँ पे एक बात बोलना चाहता हूँ कि जो बिटकॉइन की mining है वो कंप्यूटर से डेड हो चुकी है। इवन एसिक माइनर्स जो हैं, जो कि आपको देते हैं करीब करीब 5 टेरा हैश की स्पीड, वो भी अगर आप देखें तो एक साल में आपको सिर्फ प्रॉफिट होगा $2000 का। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने बिटकॉइन की mining क्यों स्टॉप की। तो अब क्वेश्चन ये है कि अगर हम बिटकॉइन माइन नहीं कर सकते कंप्यूटर से तो क्या माइन करें? आंसर है Ethereum। Ethereum एक ऐसी क्रिप्टो करेंसी है जो फीचर करती है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स या स्मार्ट प्रोग्राम्स और इसी के चलते वो बिटकॉइन से अलग है और आने वाले टाइम पे बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगी। इनफैक्ट अभी भी अगर आप देखें तो मेरे पिछले वीडियो में Ethereum की कॉस्ट थी 172 यूएसडी और आज Ethereum की कॉस्ट है अराउंड 289 USD। तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग करेंसी है और इसको माइन करने में बहुत ही प्रॉफिट है, जैसे कि अभी आपने देखा था। तो अब क्वेश्चन आता है कि इसको माइन करें कैसे। आपको इसको माइन करने के लिए कंप्यूटर चाहिए होगा और इसमें हम करेंगे जीपीयू mining. और जीपीयू mining के लिए बेस्ट कार्ड्स हैं AMD के RX 480 सीरीज़ के कार्ड्स या फिर RX 580 सीरीज़ के कार्ड्स। और अगर आपको कहीं से मिल जाए तो 295X2 is the best card for mining Ethereum. और इन सारे कार्ड्स की डिटेल्स को मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब देखते हैं कि अपने कंप्यूटर से हम mining कैसे स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको पता है, कंप्यूटर से कोई भी mining स्टार्ट करने के लिए हमको चाहिए होगा एक वॉलेट, एक mining प्रोग्राम और एक पूल। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे मेटामास्क वॉलेट और हमारा पूल होगा एथरमाइन का पूल। और जो हमारा mining का सॉफ्टवेयर है वो है ETH माइनर genoils 1.1.7। तो आइए देखते हैं कि ये सब एक साथ कैसे काम करते हैं और हम कैसे एथर को माइन कर सकते हैं अपने कंप्यूटर से जीपीयू mining के द्वारा। तो सबसे पहले हम डाउनलोड करते हैं मेटामास्क वॉलेट और ये है क्रोम की एक्सटेंशन। तो हमें लॉन्च करना पड़ेगा गूगल क्रोम और हम सिंपल सिंपल गूगल में टाइप कर सकते हैं मेटामास्क वॉलेट और आपको दिखेगा क्रोम स्टोर का Address. क्लिक करिए और इसको ऐड टू क्रोम कर दीजिए। जब ये क्रोम में ऐड हो जाएगी तो उसके बाद आपको अपना पासवर्ड चूज़ करना पड़ेगा इसके लिए। और ये जो है ये प्राइवेट की है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगेन आप इसे सेफ प्लेस में रखिए और किसी से शेयर मत करिए। मेनली जहाँ पे अपने पासपोर्ट या इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट रखते हैं आप इसको वहाँ पर एक कागज़ में लिखकर सेफ रखिए। और उसके बाद हमें मेटामास्क के टेस्ट नेटवर्क को चेंज करना पड़ेगा Ethereum के मेन नेटवर्क में, ताकि Ethereum के मेन नेटवर्क से कम्युनिकेट कर पाए और आप Ethereum सेंड या रिसीव कर पाएँ। इसके बाद आप देखेंगे अकाउंट वन और अकाउंट वन के नीचे है आपका Ethereum का Address. जी हाँ, यही आपका रिसीविंग Address है और आप कॉपी में क्लिक करके इसे कॉपी कर सकते हैं। और आने वाले स्टेप्स में हम इसी Address को यूज़ करेंगे mining के लिए, ताकि हम रिसीव कर सकें हमारे माइन किए हुए Ethereum. तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ और ये है हमारा Ethereum का mining pool हमारे स्क्रीन पे। और अब हमें कॉन्फ़िगर करना है अपना mining सॉफ्टवेयर इस पूल Address के साथ और हमारे Ethereum वॉलेट Address के साथ। आपका Ethereum वॉलेट Address मेरे वॉलेट Address से अलग होगा और अब हम देखते हैं कि इसको कैसे कॉन्फ़िगर करके mining करते हैं।
इस एग्जाम्पल में हम यूज़ कर रहे हैं एथरमाइन पूल। सो सबसे पहले हम जाएंगे ethermine.org में और यहाँ पे पहुंचकर जब आप नीचे को स्क्रॉल करेंगे तो आपको सारे के सारे माइनर्स के कॉन्फ़िगरेशन और उनके डाउनलोड लिंक मिल जाएंगे। और यहाँ पर हम यूज़ करें जनरल माइनर, तो हम क्लिक करेंगे विंडोज़ बिल्ड में और क्लिक करने के बाद हम जाएंगे सबसे लास्ट वाले में और इसको करेंगे डाउनलोड। क्लिक करेंगे डाउनलोड। जब ये डाउनलोड हो जाएगा तो आप इसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिए और उसके बाद आप इस फोल्डर में जाइए, आपको यहाँ पे दिखेंगी पांच फाइलें। और अगर आप ethermine.org के स्टेप्स को फॉलो करें तो आप पाएंगे कि आपको ये सेटअप करके एक बैच फाइल बनानी है। बहुत सिंपल सेटअप है, आपको ये पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट करना है। और यहाँ पे अगर आप यूएस में हैं तो यूएस के सर्वर्स को यूज़ करना है, अगर आप इंडिया में हैं तो आपको एशिया के सर्वर यूज़ करने हैं। और पूल के सर्वर के सारे के सारे नाम मैंने पहले दे दिए थे।
और सारे के सारे सर्वर के नाम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना Ethereum का Address डालना है। ये आपके वॉलेट का Address है जो हमने मेटामास्क से बनाया था। उसके बाद आपके रिग या कंप्यूटर का नाम, यहाँ पे आप कुछ भी नाम दे सकते हैं जिससे कि आप अपने कंप्यूटर को ईजिली आइडेंटिफाई कर पाएँ। तो मैं इस पूरे के पूरे को कॉपी करूँगा और यहाँ पे न्यू नोटपैड स्टार्ट, और इसके बाद इसमें ये सब का सब पेस्ट कर दूंगा। अब यहाँ पे जो मुझे मेटामास्क से Ethereum Address मिला था मैं उसको पेस्ट करूँगा। ये है मेरा मेटामास्क से मिला हुआ Ethereum Address, ये Ethereum वॉलेट Address, और रिग नेम में मैं कुछ भी डाल सकता हूँ। यहाँ मैं डाल दूंगा मीन मशीन वन। That's it. इसको सेव कर लीजिए as a bat file, file save as start dot bat, save as type, all files, save, close. तो आप देखेंगे कि यहाँ पे start dot bat file बन गई है। जैसे ही आप इसमें डबल क्लिक करेंगे वैसे ही ये mining स्टार्ट कर देगा। और मैं आपको एक बात और बोलना चाहता हूँ कि प्लीज़ जब आप इस फाइल को कॉन्फ़िगर कर रहे हैं यहाँ पे अपना Ethereum वॉलेट Address यूज़ करिए। That's it. तो अब मैं इसको स्टार्ट कर दूंगा, डबल क्लिक करूँगा और ये Ethereum की mining स्टार्ट हो गई। तो थोड़ी देर बाद आपको यहाँ पे अपना हैश रेट दिख जाएगा। सिंस मैं इस मशीन में रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ अभी, इसलिए इसका हैश रेट थोड़ा कम आएगा, लेकिन नॉर्मली मुझे इसका हैश रेट अराउंड 35-36 मेगा हैश मिल जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि mining स्टार्ट हो गई है और आपका एक शेयर यहाँ पे एक्सेप्ट भी हो गया है। That's it. तो ये था कि आप mining कैसे करते हैं। अब अगर आपको स्टेटस देखना है अपनी mining का और आपने कितने Ethereum कमा लिए हैं, तो आपको उसके लिए सिंपल ethermine.org में जाना पड़ेगा और यहाँ पे अपना वॉलेट Address पेस्ट करके चेक स्टेटस कर लेंगे। और यहाँ पे आपका माइनर का स्टेटस देखने में थोड़ा टाइम लग सकता है, चिंता की कोई बात नहीं है। इन द मीन टाइम आप सेटिंग्स में जाके यहाँ पे अपना ईमेल Address एंटर कर सकते हैं और आपको कितने एथर होने के बाद पेमेंट चाहिए वो यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। जैसे ही ये थ्रेशोल्ड रीच होगा आपके मेटामास्क में ये अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और जिस तरीके से एथर की वैल्यू इंक्रीज़ हो रही है उस तरीके से मुझे पूरा यकीन है कि ये एक ना एक दिन थाउजेंड यूएस डॉलर ज़रूर पार कर जाएगा। और अगर आप अभी से mining स्टार्ट कर देंगे तो आने वाले टाइम पे ये एक बहुत ही अच्छी इन्वेस्टमेंट है और फॉर श्योर ये आपके फ्यूचर और आपकी ज़िंदगी को अच्छे के लिए चेंज कर देगा।
तो यहाँ देखा आपने कि आप Ethereum को कैसे माइन कर सकते हैं। आने वाले वीडियोस में मैं आपको दिखाऊंगा कि इस कमाए हुए Ethereum को आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और अगर आपको एक Ethereum खरीदना है तो कौन-कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जहां से आप Ethereum खरीद सकते हैं माइन करने की बजाय। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। शर्म किस बात की, भाई का चैनल है। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care and be safe.